तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं Salaar and Dunki के बारे में। तो क्या Salaar and Dunki को एक्सपोज कर दिया गया है? वेल गाइस ये सब कुछ स्टार्ट हुआ पहले salaar के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से। बेसिकली salaar का जो भी बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस दिखाया जा रहा था बाय their producer, वो डिफरेंट सोर्सेज से काफी ज्यादा या फिर काफी इन्फ्लेटेड लग रहा था। मतलब कि कुछ सोर्सेज बोल रहे थे कि उनका तीन दिन में 325 करोड़ हुआ था box office world wide collection, but producers दिखा रहे थे कि उनका 402 करोड़ हो गया। तो इसके बाद उनके अगेंस्ट Corporate Bookings करने के एलिगेशंस लगने लगे। जैसे कि देसी नर्ड ने ये ट्वीट किया था, ये salaar का क्या सीन चल रहा है, I cross checked, something fishy is for sure happening. Bengaluru के आइनॉक्स गरुड़ा स्वागत मॉल के हिंदी टू डी शोज में सेम टाइम पे तीन शोज और तीनों housefull. Similar situation in many other cities where morning shows are housefull for INOX and PVR and the show after that is not even fast filling. And इसके बाद उन्होंने नीचे स्क्रीनशॉट दिखाया कि सेम जगह के मॉर्निंग शोज थे ऑफ 6:30 एएम, चारों शोज हाउसफुल दिखाया जा रहा था, बट उसके बाद वाला जो शो है आफ्टरनून वाला वो उतना जल्दी फिल नहीं हो रहा था, बट ये 6:30 एएम वाला पूरा फिल हो गया। तो फिर इसके नीचे कुछ लोग बोले कि कुछ शोज वेदर कंडीशंस के वजह से कैंसिल हुए हैं एंड कुछ शोज गलत भी दिखाए जा रहे थे, बुक माई शो का कुछ ग्लिच वगैरह है। बट यार इतना ही नहीं, एक पर्सन का वीडियो भी बहुत ज्यादा वायरल जा रहा है इस मैटर से रिलेटेड, आप खुद देख लो।
Mm, So it's 5:52 and uh, I'm outside Metro Inox just as I promised. It's shut. Uh, there's no one around. Yeah, so Inox is pretty much empty. There's literally no one. I think there's just one cleaner. Book My Show showed that uh, there were bookings for 6 a.m. and 7 a.m. But uh, I see nothing. I see no one. And apparently both the shows were houseful.
But या क्या दूसरी तरफ dunki को भी एक्सपोज कर दिया गया है? वेल देसी नर्ड एक ट्वीट करके बोले, have you seen this type of marketing for Dunki through meme pages? I know marketing बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बट दूसरे के काम को डिसरिगार्ड या फिर डिग्रेड करके अपने काम को प्रमोट करना is not good at all. In all such meme pages Dunki is being appreciated by mentioning how Salaar is not worthwhile to watch and in my opinion this is really wrong. Audience को यह समझ लेना चाहिए कि कोई भी दूध का दूल्हा नहीं है। एंड उन्होंने कुछ मीम पेजेस के एग्जाम्पल्स भी दिखाए, आप खुद स्क्रीन में अभी देख सकते हो। बट यार ये जो कॉर्पोरेट बुकिंग वाला टॉपिक है इसके बारे में काफी सारे लोग बात कर रहे हैं एंड इवन एनिमल के भी जो प्रोड्यूसर है उन्होंने भी इस चीज के बारे में थोड़ा सा बात किया एंड वो इंटरव्यू में बोले कि बॉलीवुड में एक ट्रेंड है कि कुछ लोग कॉर्पोरेट बुकिंग्स के ऊपर अपना इन्फ्लेटेड वैल्यू दिखा देते हैं बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस का एंड उस पर वो रिलाई करते हैं। एंड अपने मूवी एनिमल के बारे में उन्होंने कहा कि these numbers whatever we have announced are exactly accurate. आजकल लोगों को बॉक्स ऑफिस फिगर्स को लेकर भी भाई थोड़ा सा डाउट होने लगता है, बट हम लोग ने इससे रिलेटेड कुछ नहीं किया है, हम लोग का एग्जैक्ट फिगर्स है। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं uk07 rider के बारे में। तो uk07 rider Bigg Boss and Mannara Chopra को रोस्ट किए। जहां गाइस जब से Bigg Boss ने इनडायरेक्टली uk07 rider को एविक्ट करने के लिए एक टास्क डिजाइन किया था, तब से वो Bigg Boss के इंटेंशंस तो समझ ही गए, बट इवन जो उनकी फ्रेंड थी कुछ टाइम तक मनारा चोपड़ा, उनके साथ भी उनका कुछ उतना खास बन नहीं रहा आजकल। तो वो एक ही स्टेटमेंट बोलकर दोनों को रोस्ट कर दिया। जब उनका मनारा चोपड़ा के साथ आर्ग्यूमेंट चल रहा था, उन्होंने ये बोल दिया, Bigg Boss Mannara को बेबी सिट करने के लिए बुला लो। तो ऐसा बोला जाता है कि Bigg Boss मनारा को थोड़ा सपोर्ट करते, थोड़ा सा बायस्ड है उनके तरफ, तो वो Bigg Boss को भी टॉन्ट मार दिया एंड Mannara Chopra को भी टॉन्ट मार दिया एक ही स्टेटमेंट से। बट यार uk07 rider के जो भाई है वो यूट्यूबर्स को एक वार्निंग दिए। जी हाँ गाइस, जब से uk07 rider के अराउंड वो एविक्शन वाला टास्क हुआ है उस चीज को लेकर वो बिल्कुल भी खुश नहीं है एंड वो आगे जाकर यूट्यूबर्स जो Bigg Boss जाने का सोच रहे हैं उनको वार्निंग देते हुए ये कहे।
सच बोलूं अगर ऐसी घिनौनी चालें करके उसे निकाल भी देते ना, I would have been proud of him. और मम्मी पापा भी ना छाती ठोक के सलाम बोल के उसको यहाँ पे लाते कि भाई लड़के में कुछ तो बात है। पूरा शो जो पहले बुला रहा था पूरा अगेंस्ट है बाहर करने के लिए। और ये ना, uh, not only this, मैं ये भी कहना चाहूंगा जो फ्यूचर में यूट्यूबर्स या क्रिएटर्स अंदर जाने वाले हैं ना, जो बहुत ज्यादा हाइप्ड है इस टाइम पे, दिमाग से सोच के अंदर जाना, because देख लो आपकी हाइप जस्ट यूज करेंगे यूट्यूबर्स को ना। I think ये बात समझ नहीं आ रही है, लाइक मेरे को नहीं लगता, मैं अभी भी ना इस बात को ऐसे या वैसे घुमा के मत रखना, अब मेरे को ऐसा लगता है अभी भी ना यूट्यूबर्स को ये बात समझ लेनी चाहिए कि आपकी हाइप यूज करके ना आपको ही निकाला जा रहा है।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले Shikhar Dhawan के बारे में। तो क्रिकेटर Shikhar Dhawan अपने लाइफ से रिलेटेड एक बहुत ही heart breaking and emotional story share की है। जहां गाइस उनके पर्सनल लाइफ में काफी इश्यूज चल रहे हैं, डिवोर्स वगैरह हो गया उनका एंड इसके वजह से वो अपने बेटे से ज्यादा नहीं मिल पाते हैं। तो उनका जब बर्थडे था वो ये पोस्ट करके लिखे कि it's been a year जब से मैंने तुमको इन पर्सन देखा and for almost 3 months now मेरे को सब जगह से ब्लॉक कर दिया गया है, तो इसी की वजह से मेरे को तुम्हारे साथ ये सेम पिक्चर पोस्ट करना पड़ रहा है। Very happy birthday to you, even if I can't connect with you directly मैं तुमसे टेलीपैथी के थ्रू कनेक्ट कर सकता हूं। I am very proud of you, I know तुम बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हो and you are doing really great. मैं तुम्हें बहुत ज्यादा मिस करता हूं and by God's grace hopefully मेरे को तुम्हें मिलने का मौका मिले and despite not seeing you मैं तुम्हारे लिए ऑलमोस्ट एवरी डे मैसेजेस लिखता हूं about my daily life, what I am doing and what's new in my life. Love you load Zora from पापा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले Puneet Superstar एंड थारा भाई जोगिंदर के बारे में। तो Puneet Superstar एंड थारा भाई जोगिंदर को इस वजह से बहुत ज्यादा हेट मिल रहा है। जी हाँ गाइस, वो दोनों मिलकर एक नया रील फॉर्मेट ढूंढे हैं जहां पर वो कुछ वीडियो प्ले कर देते हैं एंड उस वीडियो को बहुत ज्यादा आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट ले जाते हैं एंड लोगों से शेयर करवाते हैं एंड लाइक्स लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इस वीडियो में उन्होंने एक नीचे वीडियो दिखाया कि ये आदमी हमारे गॉड को बहुत गलत तरीके से हैंडल कर रहा है और बोल रहा है कि मैं ये गॉड के स्टैचू को तोड़ दूंगा, तो सारे हिंदू धर्म वाले लोगों इस वीडियो को शेयर करो, ऐसा वो बोल रहे हैं वीडियो में। बट क्रेजी दीप इस चीज के ऊपर बात की एंड उन्होंने ये कहा।
लेकिन तुम लोगों के शेयर करने से सजा मिलेगी कैसे? ऐसे तो बस दो को रीच मिलेगी, और जब हम लोग इनको शेयर करेंगे और सपोर्ट करेंगे ना, तो ऐसे फर्जी हिंदू इसको अपना कंटेंट बना लेंगे, फिर गरीब की मदद नहीं, गरीब से व्यूज होंगे। यूट्यूब पे माँ बाप के नाम पे भीख मांगने वाले और ये जो माता रानी की कसम है शेयर कर दो, इन दोनों में फर्क ही क्या है? और जो हिंदू उनकी वीडियो शेयर कर रहे हैं, शायद तुम्हें पता नहीं कि जोगेंद्र वही बंदा है जिन्होंने गरीब के डोनेशन के पैसे जो इलाज के लिए थे करोड़ों, उससे अपना घर बनवाया है। कमाल की बात है ये, ये आपको सिखा रहे हैं कि हिंदुत्व की रक्षा कैसे करना है। भैया समझदार बनो,
ऑल्सो मैक्सटन ये वीडियो को शेयर करते हुए बोले छपरी पुनीत सुपरस्टार एंड जोगिंदर कोलैब। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले tripti dimri एंड karthik aaryan के बारे में। तो क्या tripti एंड karthik aaryan का आशिकी 3 मूवी आ सकता है? वेल गाइस, सोर्सेस के हिसाब से तो यही बोला जा रहा है कि ये लोग दोनों आशिकी 3 मूवी में स्टार करने वाले हैं एंड इन रिपोर्ट्स में ये लिखा हुआ है कि अप्रोक्सीमेटली फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2024 में इस पर काम चालू हो जाएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं shah rukh khan एंड उनके बच्चों के बारे में। तो गाइस, आप लोगों को पता होगा कि shah rukh khan की डॉटर suhana khana एंड उनके बेटे aryan khan दोनों ही धीरे धीरे मूवी इंडस्ट्री में घुस रहे हैं। तो इस चीज के ऊपर shah rukh khan कैसा फील करते हैं, उन्होंने रिसेंटली शेयर करके बोला कि it's double stress, we have more Fridays to look forward to और to get anxious about, more thrills of the box office and worries. But एक चीज अच्छा है कि मेरे दोनों बच्चे अभी ट्वेंटीज में एंड वो मेरा लाइफ देखें तो उनको पता है कि इस इंडस्ट्री में कैसा लाइफ होता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं स्काउट के बारे में। तो इंडियन गेमर स्काउट के ऊपर रिएक्ट किए KSI and the Sidemen. जहां गाइस वो लोग पॉडकास्ट कर रहे थे एंड जब गेमिंग वाला टॉपिक उठा तब विकस्टार जो कि एक गेमर है उन्होंने स्काउट से रिलेटेड बात किया एंड उनको इंट्रोड्यूस कराया बाकी सारे साइडमैन से। आप खुद देख लीजिए उनके तरफ से कैसे रिएक्शंस आ रहे थे।
Damn.
Here we go. Yeah, Scout, what a guy.
2 million views. Oh my God.
Yeah. And to be fair, like for a mobile game, it's pretty.
It's, and it is optimized. It plays well on the phone.
Yeah. And it's not in English as well.
Look at him. Look at him there.
You can't even see his face, bro.
Yeah, he's playing the game on a phone, bro.
I'm watching a hat play a game.
Yeah, legit. <laughs>
The thing that's crazy though is like you'll get more views playing this than actual like max graphics, PUBG, PC, 1080p, 4K,
Oh my God.
Do you know?
like with a mouse.
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक वाइफ एंड हस्बैंड के मास्टर प्लान गॉन रॉन्ग के बारे में। सो गाइस, यूपी से वाला स्टोरी आ रहा है कि एक कपल थे वाइफ एंड हस्बैंड। अपेरेंटली जब ये हस्बैंड मिसिंग चल गए थे तब वो वाइफ पुलिस में जाकर एक कंप्लेंट फाइल करा दी थी कि मेरे हस्बैंड को उनके फैमिली ने मार दिया। अब इस पर जब इन्वेस्टिगेशन हुआ और पुलिस ने वो हस्बैंड को ढूँढने की कोशिश की तब वो एक्चुअली में हस्बैंड को ढूंढ लिए एंड पुलिस जब और फर्दर इन्वेस्टिगेशन किए एंड पूछताछ किए तब पता चला कि ये वाइफ और हस्बैंड का प्लान था कि वो लोग बोलेंगे कि हस्बैंड मर गए एंड उनके फैमिली को वो लोग फंसा देंगे ताकि उनका प्रॉपर्टी मिल जाए इन लोग को, क्योंकि वो लोग तो सोच रहे थे उन लोग को जेल भेज दिया जाएगा तो प्रॉपर्टी हमारा हो जाएगा। बट नहीं गाइस, इतना आसान नहीं होता ये सब। पुलिस ने उनके मास्टर प्लान को रीड कर लिया एंड वो पकड़ लिए उनको। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले the most ordered online food ordered in India 2023 के बारे में। तो गाइस, इस साल स्विगी एंड जोमैटो में the most ordered dish was biryani. Approximately बताया जा रहा है कि इंडिया में 2.5 प्लेट्स ऑफ बिरयानी पर सेकेंड ऑर्डर हुए थे 2023 में। बट यार चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं डीप फेक्स के बारे में। तुम्हारे गवर्नमेंट की तरफ से एक एडवाइजरी चल गया है to all the social media platforms about deep fakes. जी हाँ गाइस, डीप फेक्स के ऊपर एक्शन लेना स्टार्ट कर दिया है हमारे गवर्नमेंट ने एंड वो अब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को भी एडवाइजरी भेज दिए हैं कि ये फालतू फालतू डीप फेक वीडियोस उतना ज्यादा वायरल ना हो और अगर हो भी जाता है तो इनको जल्द से जल्द टेक डाउन किया जाए। सो या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो first of all Sam zone ने कंप्लीट कर चुके हैं 3 million subscribers. Then prime minister Narendra Modi ने कंप्लीट कर चुके हैं 20 million subscribers. Then likely topics को मिल चुका उनका सिल्वर प्ले बटन।
एंड फाइनली शोबिट तमंग म्यूजिक को मिल चुका है उनका silver play button. So many many congratulations to all of them. So या तो चल दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो या ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.